नमस्कार दोस्तों, कैसे हो आप लोग? I hope आप सब मजे में ही होंगे। दोस्तों आज की वाली वीडियो काफी ज्यादा धमाकेदार होने वाली है, because आज की इस वीडियो के अंदर मैं आप लोगों को पांच ऐसे स्टॉक्स बताने जा रहा हूं जिन्होंने यहाँ पे धमाकेदार stock bonus, stock split and dividend announce किया है। दोस्तों आज की इस वीडियो के अंदर इन्हीं पांच स्टॉक्स की मैं आप लोगों को पूरी डिटेल्स दूंगा, बताऊंगा इन्होंने क्या क्या चीजें अनाउंस करी हैं, किस किस वैल्यूज से अनाउंस करी हैं, साथ ही साथ मैं इनके करंट स्टॉक प्राइसेस बताऊंगा एंड साथ ही साथ मैं बताऊंगा इनकी अनाउंसमेंट्स की एक्स डेट्स क्या होने वाली है। तो चलिए अब इस वीडियो को स्टार्ट करते हैं। आप इस वीडियो को एंड तक देखना एंड कहीं पर भी स्किप मत करना, because अगर आप इस वीडियो को कहीं पर भी स्किप करोगे तो आप काफी ज्यादा इन्फॉर्मेशन मिस कर जाओगे इन्हीं पांच स्टॉक्स के बारे में, जो कि पर्सनली मैं नहीं चाहता यहाँ पे आप कोई भी इन्फॉर्मेशन मिस करो, इसलिए इस वीडियो को एंड तक देखना एंड कहीं पे भी स्किप मत करना। चलिए दोस्तों अभी के अभी इस वीडियो को लाइक कर दीजिए, चैनल को भी सब्सक्राइब कर दीजिए। मैं हूं आरुष, आप देख रहे हैं FinoMedia By Aarush. चलिए अब इस वीडियो को स्टार्ट करते हैं, बताता हूं आपको कौन से हैं पांच स्टॉक्स जिन्होंने यहाँ पे धमाकेदार stock bonus, stock split and dividend announce किया है। चलिए दोस्तों बात करते हैं यहाँ पे हमारे पहले स्टॉक की। तो कंपनी का नाम है टीसीएस लिमिटेड, यानी कि Tata consultancy services limited. Company का जो करंट स्टॉक प्राइस है करंटली 3118 रुपीस के ऊपर में ट्रेड हो रहा है एंड कंपनी ने यहाँ पे Dividend अनाउंस किया एट रुपीस पर स्टॉक के हिसाब से एंड इस Dividend को देने की जो एक्स डेट होने वाली है वो सेवनटीन्थ ऑफ October की होने वाली है। तो अब अगर आपको इस स्टॉक को परचेस करना है ताकि यहाँ पे आपको इसके Dividend का बेनिफिट मिल पाए, तो आपको इस स्टॉक को उसकी एक्स डेट यानी कि सेवनटीन्थ ऑफ October से पहले पहले परचेस करना होगा। अगले स्टॉक की बात करें तो कंपनी का नाम है ईज माई ट्रिप एंड कंपनी का जो करंट स्टॉक प्राइस है करंटली थ्री हंड्रेड नाइनटी नाइन रुपीस के ऊपर में ट्रेड हो रहा है। कंपनी ने यहाँ पे दो चीजें साथ में अनाउंस करी है, stock bonus and stock split. Stock bonus announce किया गया है थ्री टू वन के रेशियो से एंड stock split अनाउंस किया है वन इस टू टू के रेशियो से। दोनों ही रेशियोज को अगर हम कंबाइन कर दे तो यहाँ पे थ्री टू वन का मतलब ये है अगर आपके पास में इस कंपनी का एक स्टॉक है तो यहाँ पे आपको तीन स्टॉक्स एज अ bonus मिलेंगे, मतलब टोटल में आपका एक स्टॉक यहाँ पे चार स्टॉक्स में कन्वर्ट हो जाएगा। एंड वही stock split के वन इस टू टू के रेशियो का मतलब ये है अगर आपके पास में इस कंपनी का एक स्टॉक है तो यहाँ पे आपका एक स्टॉक दो स्टॉक्स में कन्वर्ट हो जाएगा। दोनों ही रेशियोज को मिलाने के बाद में अगर आपके पास में इस कंपनी का एक स्टॉक है तो यहाँ पे आपका एक स्टॉक टोटली आठ स्टॉक्स में कन्वर्ट हो जाएगा। इस stock bonus और stock split को देने की जो एक्स डेट है वो अभी तक अपकमिंग में है, तो कंपनी की तरफ से जैसी कोई भी ऑफिशियल announcement आएगा एक्स डेट को लेके मैं आप लोगों को सबसे पहले इंटीमेट कर दूंगा। चलिए बात करते हैं यहाँ पे हमारे अगले स्टॉक की। तो कंपनी का नाम है सेकमा कंसल्टेंसी। कंपनी का जो करंट स्टॉक प्राइस है करंटली टू हंड्रेड एंड फोर्टी रुपीज के ऊपर में ट्रेड हो रहा है एंड कंपनी ने यहाँ पे stock bonus अनाउंस किया है थ्री टू टू के रेशियो से, जिसका मतलब ये है अगर आपके पास में इस कंपनी के दो स्टॉक्स है तो यहाँ पे आपको तीन स्टॉक्स एज अ bonus मिलेंगे, मतलब टोटल में आपके दो स्टॉक्स यहाँ पे पांच स्टॉक्स में कन्वर्ट हो जाएंगे। एंड इस stock bonus को देने की जो एक्स डेट होने वाली है वो ट्वेल्थ ऑफ October की होने वाली है। एंड अब अगर आपको इस स्टॉक को परचेस करना है ताकि यहाँ पे आपको इसके stock bonus का बेनिफिट मिल पाए तो आपको इस स्टॉक को उसकी एक्स डेट यानी कि ट्वेल्थ ऑफ October से पहले पहले परचेस करना होगा। चलिए बात करते हैं अगले स्टॉक की। तो कंपनी का नाम है शिवालिक बी मेटल। कंपनी का जो करंट स्टॉक प्राइस है करंटली सिक्स हंड्रेड एंड एटी रुपीज के ऊपर में ट्रेड हो रहा है एंड कंपनी ने यहाँ पे stock bonus अनाउंस किया है वन इस टू टू के रेशियो से, जिसका मतलब ये है अगर आपके पास में इस कंपनी के दो स्टॉक्स हैं तो यहाँ पे आपको एक स्टॉक एज अ bonus मिलेगा, मतलब टोटल में आपके दो स्टॉक्स यहाँ पे तीन स्टॉक्स में कन्वर्ट हो जाएंगे। एंड इस stock bonus को देने की जो एक्स डेट होने वाली है वो ट्वेल्थ ऑफ October की होने वाली है। तो अब अगर आपको इस स्टॉक को परचेस करना है ताकि यहाँ पे आपको इसके stock bonus का बेनिफिट मिल पाए तो आपको इस स्टॉक को उसकी एक्स डेट यानी कि ट्वेल्थ ऑफ October से पहले पहले परचेस करना होगा।
चलिए बात करते हैं हमारे अगले एंड लास्ट स्टॉक की। तो कंपनी का नाम है निखिल एडेसिव्स। कंपनी का current stock price currently one thousand six hundred and fifty rupees के ऊपर में ट्रेड हो रहा है। कंपनी ने यहाँ पे stock split अनाउंस किया है वन इस टू टेन के रेशियो से, जिसका मतलब ये है अगर आपके पास में इस कंपनी का एक स्टॉक है तो यहाँ पे आपका एक स्टॉक दस स्टॉक्स में कन्वर्ट हो जाएगा। इस stock split को देने की जो एक्स डेट होने वाली है वो ट्वेल्थ ऑफ अक्टूबर की होने वाली है। तो अब अगर आपको स्टॉक को परचेज करना है ताकि यहाँ पे आपको इसके stock split का बेनिफिट मिल पाए, तो आपको इस स्टॉक को उसकी एक्स डेट यानी कि ट्वेल्थ ऑफ अक्टूबर से पहले पहले परचेज करना होगा। दोस्तों आज की वीडियो में इतना ही, यही पांच स्टॉक्स थे जिन्होंने यहाँ पे धमाकेदार stock bonus, stock split and dividend announce किया था। अब अगर आपको वीडियो अच्छा लगा वीडियो को जरूर से लाइक कर दीजिएगा, इस चैनल को भी जरूर से सब्सक्राइब कर दीजिएगा, because Fino media के अंदर आपको स्टॉक मार्केट से रिलेटेड कंटेंट देखने को मिलता रहेगा। चलिए मिलेंगे किसी और वीडियो के अंदर, टिल then bye.